इतिहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा हालिया दिनों में हमने देखा है कि तंग परिवार और उनके लीडर्स एक कोशिश कर रहे हैं कि RSS के जो लीडरान हैं जिनोंने देश के सोतंत्रा के लिए कुछ भी नहीं किया उन लोगों का एक वाइट वाइट वाश करने का एक काम किया जा रहा है हाली में सार्वरकर के साथ भी यही हो रहा है हर कोई जानता है कि सार्वरकर एक गद्दार है जिसने देश के साथ गद्दारी की और अंग्रेज़ों के साथ माफी मांगी और अंग्रेज़ों के लिए काम भी किया कि RSS के पास खुद के कोई heroes नहीं हैं क्योंकि उन्हें कुछ खिया ही नहीं देश के लिए कुछ खिया ही नहीं जब पूरा पूरा देश अंद्रेश से लड़ रहा था ये लोग देश को बाटने पर लगे हुए थे तो कुछ किया नहीं लेकिन आज अपने आपको बड़ा द बनाये जा रहे हैं और उसी सिलसे में सारवरकर के बारे में भी agreement आर हैं दूसरी चीज हर कोई जान ता है कि देश की आज़ा देश का दुशंत स्थमिन बतारा हैं वही मुसलमानों की शहादत वही मुसलमानों का खून इस देश के आज़ा हुआ हुआ हैं उसको हुआ चु ने किया ऐसा भी एक narrative वो लोग ला रहे हैं तो ये पूरे narrative से मैं आज आपके सामें जो point ला रहा हूँ और recently जो राजनाज सिंग का जो statement आया सारवरगर को लेकर उसके बारे में तो उसमीदे कि सबसे पहली बात सावर राजनाज सिंग ने कहा था कि सावरकर ने माफी मांगी मरसी पेटिशन दी बिल्डिश के सामने वो इसलिए क्योंके महात्मा गांजी ने उन्हें कहा था अब पहला चीज जो है सावरकर ने बहुत सारे पेटिशन लिखे हमें एक तीन 2017 में था महात्मा गांजी साउथ अफरिका से इंडिया को आये 1915 में याने महात्मा गांजी इंडिया में आने से पहले ही सावरकर ने महात्मा गांजी से कहां से पर्मिशन ले लिया मरसी पेटिशन दालने का तो इसे जूट नरेटिव यह लोग फैला रहे हैं अब इसमें पॉइंट ये है इतनी आसानी से ये जूटी नरेटिव इसलिए फैराते हैं क्योंकि इन्हें 100% पता है कि ये कुछ भी जूट बोलेंगे उसे आंग बन करके मानने के लिए लोग हैं यहां पर याने वाटसेप पर इसी जूटी इस्ट्री अगर प्रोगेट भी करती है और ग गोधी मीडिया अपने प्राइम टाइम को इस्तेमाल करती है तो यह जो एक माफी नामा उसने मांगा था वह असल में उसकी गद्दारी का अपने गद्दारी के वज़े से उसने किया था और सेकेंड वहां जो अंग्रेजों के सामने वह अपना सर नहीं जुगा है और वहा से भागने की प्लाइनिंग उसने कर दी और माफी मैलने की प्लाइनिग उसने कर दी तो यह असल में भगोड़े पन की निशानी थी यह कोई strategy की निशानी नहीं थी दूसरा चीज RSS के लोग पर ये बता रहें उसने अंग्रेजों से अपनी माफी नामे में चंद बातें कहीं ति उसमें से एक बात उसने ये भी कहा था कि मैं बाहर आँगा और अपनी जो भी एक इस गवर्मंट के लिए बिरिटिश गवर्मंट के लिए काम करूंगा और अगर आप मुझे यहां से भार छोड़ेंगे तो मेरी बातें सुनकर बहुत सारे लोग जो भटक गए हैं, देश की आजादी के लिए काम करने को उसने भटक ना कहा, मेरी बात सुनकर जो बहुत सारे लोग भटक गए हैं, वो सारे लोगों को मैं वापिस रस्ते पे हमें देखना चाहिए सारवर कर जेल के बाहर आने के बाद उसने क्या था, सब लोग से भी मतिक मसी पटिशन के बारे में बात कहते हैं, सब लोग कहते हैं उसने माफी मांगी और RSS के लोग कहते हैं, वो स्ट्राटेजी था, अब हमें देखना है बाहर आने के बाद उसने क पूरी जिंदेगी अंग्रेजों के अजेंडा को इंडिया में इंप्लिमेंट करने के लिए लगा दी अब एक नया पॉइंट भी आया है कि जिर्फ अंग्रेजों का नहीं CIA का भी एजेंट था और CIA के लोग भी उसे हर weekly basis पर पैसा दिया करते थे और सिर्फ CIA नहीं फैक्ट है अंग्रेजों के पेंशन पर भी पूरी जिंदेगी अपनी जिंदेगी चलाई है उसने तो बहाराकर कोई strategy नहीं की बहाराकर उसने सिर्फ और सिर्फ गुलामी की उसमें आपको छोटे चीज़ बताता हूँ कि जो उस जमाने के British के Secretary of State थे उन्होंने एक अपने statement म कहा था उनको चाकर इसने सावा करने के letter में लिखा था कि British और हमारे याने हिंदु मासवा के जो अजेंडेस है या अजेंडेस बहुत मिलते हैं और हमें साथ में काम करना चाहिए अपने दुश्मन ही छोड़ना चाहिए जब पूरे इंडिया अंग्रेजों को अपना दु जी एक INA बना रहे थे आजाद हिंड फोज बना रहे थे और पूरे हिंडिया के हर धर्म के लोगों से कह रहे थे कि आप अजाद हिंड फोज में जम जाओ और अंग्रेजों के खिलाफ लड़ो उस वक्त ये सावर कर ये क्या कर रहा था उस वक्त ये अपनी कलकत्ता सेशन में सारे कॉलेज में जाने वाले हिंडू योकों से कह रहा था कि आप ब्रिटिश के मिलेटरी फोर्स में जॉइन करो आप ब्रिटिश के मिलेटरी को जॉइन करना है और ब्रिटिश आर्मी में आप जम कर आपको लड़ना होगा किसे यही हमारे आजाद इन फोज के लोग ह जाकर जम जाओ उसके बाद वापिस आसाम और बंगाल में जब आजाद हिंद के 4000 के लोग जैपनीस आर्मी के साथ इंडिया पर हमला कर रहे थे उस व्गत यह उस वक्त पर भी जब बंगाल और आसाम में जंग चल रहेगी उस वक्त भी यही सावर कर कह रहा था हिंदू योकों को कि आप लोग अंग्रेश की आर्मी में जम जमो और वहां आजाद इन फोर्ट के खिलाफ लड़ने के लिए और ये सिर्फ एक कहावती बाटे नहीं है याने ब्रिटिश के उस वक्ता जो कमांडर इन चीफ है उसने अपना जो आभार भी प्रकट किया था उसने ये भी कहा था कि मैं बहुत आबारी हूँ बैरिस्टर सार्वरकर का जो हिंदू हों से कहता है कि ब्रिटिश आर्मी में जमो और अपनी जमीन के वास्ते लड़ो याने जो इसकी गुलामी है इसकी सार्वरकर की गुलामी इस गुलामी का सर्टिफिकेट भी इसको अंग्रेजो ने दिया है याने सिर्फ वन साइड़ गुलामी नहीं था आधर साइट से इसे सर्टिफिकेट भी मिला है उसके बाद जब हम देखते हैं 23rd सेशन जब था हिंदू मासभा का भगलपूर में 1941 में वहाँ पर भी इसने वापिस ये कहा था कि हिंदू तुवा का एक जिम्मेदारी है कि ब्रिटिश गवर्मेंट के साथ मिलकर आर्मी नेरी और एरियर फोर्स में जितना हो सके उतना जमे 1942 में जब quit India movement आया था और पूरे इंडिया के अंदर जितने भी officers थे इंडियन officers थे वो लोग ब्रिटिश की government को छोड़ रहे थे, अपने services को छोड़ रहे उस वक्त सावर कर हिंदू सभा के लोगों से कह रहा था कि आप जिस municipality में हो, आप जिस local body में हो, आप जिस legislature में हो य ये जो एक बात ये लोग लेके आ रहे थे कि सिर्फ strategy की तोर पे इसने माफी माँगाए, कोई strategy नहीं था, बाहर आकर इसने अपने वफादारी भी दिखाई और उस वफादारी का pension भी मिला, तारीफ भी मिला इसे, अब देखेंगे बड़े बड़े ये लोग बात कहा रहे थ वापिस उसने खा strategy strategy, लेकिन वहाँ पर जब सिंद के assembly में एक resolution पास किया गया, कि एक अलग country बनाना चाहिए पाकिस्तान, या मुसलमानों के लिए अलग country बनाना चाहिए, उसके बावजूद भी सावरो करके पार्टी के लोग resignation नहीं किये, अपना minister का post बचा के रखे, या मुसलिम लिग के साथ और मुसलिम लिग ने जब एक two nation की बात की, सारवर करके पार्टी के लोगों ने अपना post से क्यों नहीं इस्तिफा दिया, वो इसलिए क्योंकि मुहांबन अली जिन्नान है तो बाद में कहा, two nation theory का, 1937 में हम देखते हिंदू महासाबा का जो 19th session पा हम में वहीं पर सारवर करने एक clear कर दिया था कि हिंदू और मुसलिम ये दो एक अलग nations है, ये दो अलग nations है, ये एक नहीं हो सकते, दो अलग nations है, तो ये two nation theory की सबसे पहले बात करने वाला आदमी यही है, तो जब आगे जाकर सिंद के assembly में, जब 1943 में resolution पास किया, तो इसके party क ये लोग उना अपोस नहीं के, ये लोग खुद जाते थे कि टू नेशन होना चाहिए, तो एक एक आदमी जो पहले माफी मांगता है, एक बार नहीं, multiple बार, सिर्फ माफी नहीं मांगता, माफी मांगने के बाद बाहर आकर अंग्रेजों की गुलामी करता है, अंग्रेजो लोग जिनको अपना दुश्मन कहते हैं, जिनना उस जिनना की पार्टी के लोगों के साथ अलाइंस में बेटकर इस्तिफा भी नहीं देते, ऐसे लोगों को आज देश बक्त प्रमोट किया जा रहा है, ये इसलिए हो रहा है, जिसे मैंने पहले कहा था, इनके पास लीडर् आने वाले दिनों में भी आप देखेंगे ऐसे ही होगा, ऐसे ही होगा, ऐसे ऐसे लोग जिनका नाम आपने कभी ने सुना होगा, उनको नैशनल फिगर्स बनाए जाएगा, और टिपु सुल्तान जैसे लोग, अलग-अलग जो मुसलिम आजादी के शहीद हैं, इन लोगों को defame किया जाएगा, हिस्टरी को rewrite किया जाएगा, यह fascism का एक तरीका होता है, कि fascism अपना हिस्टरी बनाते हैं, हमें इंडिया के लोगों को इस चीज से आगा होना चाहिए, हमारा जो एक strong legacy है, एक holistic society की एक legacy है, उस legacy को बचाने की हमारी जिम्मेदारी है, और हमारे हिस्ट के साथ मुदाकिलत करने की जब जब कोशिश यारसस के लोग और ये हिंदु तुवादी करेंगे उसे रोकने की भी जिम्मेदारी हमारी है